महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, नवरात्रि का पंचम दिन, नवरात्रि का पांचवा दिन, माता स्कंद माता, जो कि कार्तिकेय की माता जी के रूप में इस दिन को जाना जाता है और माना जाता है कि माता स्कंद माता की पूजा से हमारी बहुत सारी बाधाएं दूरी हो दूर हो जाती हैं। साथ साथ संतान संबंधी यदि कोई दिक्कत जीवन में चल रहा है तो वो भी दूर हो जाती है। स्कंद माता के बारे में बहुत सारी जो बातें हैं वो प्रचलित हैं और प्रचलित तो छोड़िए, हमारे शास्त्रों में वर्णित है, तो उन बातों पे भी आज चर्चा करेंगे। विशेषकर वो लोग आज थोड़ा सा ध्यान से सुन लें जिनको संतान नहीं है या फिर जो अपने बेटा बेटी किसी भी संतान से परेशान है, तो वो लोग इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे। वैसे मैं बार बार कहती हूँ कि हर स्वरूप तो हमें कुछ बताने के लिए आता है। असल में जो ये हमारे शास्त्र बने हैं, वेद बने हैं, वो यूं ही नहीं बने हैं, बस ऐसे ही किसी चीज़ को नहीं रखा गया है। ये नौ दिन जो होते हैं माँ की अलग अलग रूप, ये यही होते हैं कि आप सीखें, आप जानें कि ये नौ दिन क्या हैं। ये नौ दिन हैं माँ के अलग अलग स्वरूप, अलग अलग स्वरूप में वो हमें शिक्षा देने आती हैं। आज हम थोड़ी सी समस्याओं से घबरा जाते हैं, लेकिन माता ने कितनी बड़ी बड़ी समस्याओं का सामना किया, उनको समन किया, तो हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अच्छी लगती है तो आप दूसरों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। धीरे धीरे हम नवरात्रि के पांचवें दिन की तरफ बढ़ गए। नवरात्रि का पांचवा दिन माता स्कंद माता की पूजा करें। सर्वप्रथम क्या करेंगे, ध्यान से सुनिए। सर्वप्रथम सुबह सवेरे 19 तारीख की बात कर रही हूँ, पांचवा दिन नवरात्रि का स्कंद माता का दिन। सुबह सवेरे जल्दी जग जाइएगा। मैं बार बार आपको कहती हूँ कि जल्दी जगिएगा। और आज की पूजा का जो सबसे शुभ मुहूर्त है वो साढ़े छः साढ़े चार बजे से सात बजकर पंद्रह मिनट तक है। तो साढ़े चार से सात पंद्रह तक, ऐसा नहीं है कि इस मुहूर्त के बाद आप कोई और मुहूर्त में पूजन नहीं कर सकते, बल्कि मुहूर्त तो मैं इसलिए बताती हूँ कि आप लोग बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप लोग के कॉल आ रहे हैं कि इस वीडियो में मुहूर्त भी बताया करिए। तो ये मुहूर्त मैं आपको बता दी। तो इस मुहूर्त के काल के अंदर अगर आप पूजा करना चाहते हैं तो आप अपने समय के अनुसार जग जाएं। जगने के बाद जो अपने दैनिक काम है वो निपटा लीजिए। महिलाएं हैं तो घर की सफाई कर लीजिए। आप काम वाली के आने का इंतज़ार बिल्कुल मत करिए, क्योंकि माँ आई हैं, बिना साफ सफाई के पूजा आरती वगैरह हम नहीं कर सकते हैं। तो आप अपने पहले पूरे घर को साफ सुथरा जितना हो सके, ज़रूरी नहीं है कि पूरा रगड़ रगड़ के झाड़ू पोछा करना ज़रूरी है, बस थोड़ी बहुत साफ सफाई कर लीजिए। आज गुरुवार का दिन है तो आज हल्दी और गंगा जल मिलाकर पूरे घर में छिड़किए। पूजा स्थान पे भी हल्दी गंगा जल का छिड़काव कर लीजिए। नहा धो करके साफ सुथरे कपड़े पहन लीजिए। अब बहुत सारे लोग पूछेंगे कपड़े किस रंग के पहने। आज माता की पूजा के लिए हल्के क्रीम रंग का वस्त्र पहन सकते हैं, पीले रंग का वस्त्र पहन सकते हैं। आज गुरुवार भी है तो आप पीले रंग के वस्त्र पहने, बहुत शुभ होगा आपके लिए। उसके बाद करना ही है कि आप अब जहाँ भी पूजन करते हैं, सर्वप्रथम आप अपने जो चटाई होगी, जो आसन होगा, उसको झाड़ करके बैठें, माता की पूजा करें। पूजन में करना यह है, सभी जानते हैं, अपने अनुसार करिएगा। मैं पूजा विधि की वीडियो दे चुकी हूँ, फिर भी थोड़ा सा बता देती हूँ कि पूजा में आप थोड़ा सा माँ को सुबह सवेरे जो है सिंदूर लगाया करिए, कुमकुम लगाया करिए, इत्र रखा करिए, वो लगाया करिए और भोग ज़रूर लगाया करिए। भोग के बिना तो कुछ होगा ही नहीं। भोग के साथ साथ अंत में लौंग इलायची, ये एक पान के बीड़ा के रूप में हम अर्पित करते हैं, लौंग इलायची भी समर्पित करिए। तो पूजा में ये चीज़ें कर लीजिए। यदि आप सप्तशती का पाठ पाठ करेंगे तो अति उत्तम, नहीं करते हैं तो दुर्गा चालीसा, बिंदेश्वरी स्तोत्र, बिंदेश्वरी चालीसा इतना पढ़ लीजिए। अंत में क्षमा प्रार्थना पढ़ लीजिएगा। तो क्षमा प्रार्थना का मतलब कि एक दुर्गा सप्तशती के पीछे जो क्षमा प्रार्थना होता है वो भी पढ़ सकते हैं। और दूसरा, यदि आप दुर्गा सप्तशती से नहीं पढ़ना चाहते तो क्षमा प्रार्थना होता वो है कि आप माँ से क्षमा मांग लें, क्योंकि हम चाहे जितनी भी अच्छी पूजा कर लेना, कमियां तो हम में रह ही जाएंगी। तो पूजा के अंत में आप माँ से क्षमा मांग लें कि हे माँ, जो भूल हमसे हो गई होगी पूजा के दौरान, उसके लिए क्षमा करना। ये चीज़ कर लीजिए। आरती कर लीजिए माँ की, जय अम्बे गौरी जय श्यामा गौरी, ये वाली आरती सर्वश्रेष्ठ है। नौ देवियों की आरती इसमें हो जाती है। तो इस तरह से कर लीजिएगा आप माँ की पूजा और आरती। अब दोस्तों भोग आज क्या लगाएंगे, तो देखिए भोग में जो ड्राई फ्रूट वगैरह लगाते हैं लगा लीजिएगा। आज केले का भोग माँ को लगाया जाता है। माँ को केले का भोग लगाइए और साथ साथ माँ को आप सूखे फलों का भोग लगा सकते हैं और दूध का भी लगा सकते हैं, तो आपकी इच्छा, लेकिन केले का भोग जरूर लगा लीजिएगा। केले का भोग लगाने के बाद इस केले का दान ज़रूर करिएगा। आज प्रयास करिए कि केले आप स्वयं ना खाएं, माँ को भोग लगा करके घर में छोटे बच्चे वगैरह हैं तो उनको दे दीजिए। और आप अगर नहीं खाते, विशेषकर खा भी सकते हैं, धनु और मीन राशि के लोग आज केले का सेवन बिल्कुल ना करें। माँ को भोग अवश्य लगाएं, लेकिन वह केले दान करें, दूसरों को खिलाएं। और राशि के लोग खाना चाहें तो खा सकते हैं, वैसे ना खाएं तो अच्छा है। और धनु और मीन के लोग तो बिल्कुल भी केले को दूर से प्रसाद को प्रणाम कर लें, दूसरा कोई भोग लगा लें और वो लोग ग्रहण कर लें। माँ स्कंद माता, देखिए कहा जाता है कि स्कंद माता स्कंद कार्तिकेय की माता है, इसलिए इसी कार्तिकेय जी की माता के नाम पे ही इस स्वरूप का नाम माता स्कंद माता पड़ा। माता स्कंद माता क्या करती हैं, तो माता स्कंद माता क्या करती हैं, लेकिन उससे पहले चलिए देख लेते हैं कि माता का मंत्र आज का कौन सा है। पद्माश्रित करद्वया शुभदास्तु सदा देवी स्कंद माता यशस्विनी, इस मंत्र का जप आप कर सकते हैं, या फिर आप इस मंत्र का जप नहीं कर सकते हैं, कोई बात नहीं। मैंने स्क्रीन पे माता स्कंद माता का जो फोटो लगाया है उसको देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेके रखना चाहें तो रख लीजिएगा, याद करिएगा माँ को। और मंत्र कोई भी नहीं जप पाते हैं तो जो पहले से मंत्र आप जपते हैं वही जपिएगा, कोई आवश्यक नहीं है कि मंत्र हम बदल कर जपें। हाँ, ज़रूरी ये है कि हम कितने भाव से पूजा कर रहे हैं। आप चाहे लाखों वेद शास्त्र पढ़ के देख लीजिए, भगवान ने सिर्फ देखा है तो कोई मंत्र नहीं, कुछ नहीं देखा है तो आपके भाव देखा है। तो भाव को बहुत मजबूत रखिए, भगवान से लगा के रखिए।
तो आज गुरुवार का दिन है, आज मैं उनके लिए भी बात कर लेती हूँ जिनके विवाह में विलंब है। आप लोग चने की दाल, केला और गुड़ का आज दान किसी भी धर्म स्थान में करिए और आज से शुरू करके 7 या फिर 11 गुरुवार कर लीजिएगा और ज़रूर कर लीजिएगा। आप लोग भगवान चाहेंगे तो आपके विवाह का योग बनेगा। मनचाहा विवाह हो गया या फिर लड़के लड़कियों की शादी में विवाह हो में लेट हो रहा है तो आप लोग कर लीजिए। और प्लीज़ आप लोग मम्मी लोग ये मत कहिएगा कि हम कर सकते हैं, क्योंकि देखिए आप लोग करेंगे असर नहीं होगा। बच्चों से कराइए, हॉस्टल में है जहाँ भी है, आप बच्चों से बोल दीजिए सारी चीज़ें खरीद कर देना है तो करा दीजिएगा, आप लोग खुद मत करिएगा। अगली चीज़ है दोस्तों कि आपका बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ये भी आ रहा है या फिर कमेंट कहिए या फिर हमारे फ़ोन पे भी सुबह से मैं यही हमारे ऑफिस से फ़ोन आ रहा है कि आप एक काम करिए कि एक दिन पहले वीडियो डालिए। देखिए एक दिन पहले तो संभव नहीं है, लेकिन थोड़ा पहले मैं डाल सकती हूँ ताकि आप लोग मार्केट से कोई भी चीज़ मंगवाना हो तो मंगवा सकते हैं। तो उसके लिए क्षमा करें, मैं जितना हो सके उतना पहले डालने का पूरा पूरा प्रयास कर रही हूँ। और हाँ दोस्तों, ये सारी बातें तो हो गई। अब एक महत्वपूर्ण काम मैंने एक बताया, जिनके बच्चों के विवाह में विलंब हो रहा है वो तो कर ही ले। जो लोग निसंतान हैं, जिनको कि डॉक्टर ने भी तो कुछ नहीं कहा और फिर भी उनके जीवन में समस्याएं निरंतर बनी हुई हैं, उनके पास पता तो नहीं है कारण क्या है, लेकिन संतान उत्पत्ति नहीं हो पा रही है, तो आज के दिन से संतान गोपाल का पाठ करिएगा। संतान गोपाल का पाठ करने से आप लोग देखिए एक कमी हो जाती है। मैं ऐसे बोल दूंगी ना तो शायद कम लोग होंगे जो उस बात को ना माने। आप लोग एक चीज़ जानिए, गुरु मंत्र क्या होता है, बस कान में फूंका जाता है, वही किसी का जीवन संवार देता है और उसी को पालन न करने से किसी का जीवन सामान्य का सामान्य रह जाता है और कोई उसी गुरु मंत्र को लेकर जीवन में परम ध्येय को प्राप्त कर लेता है। तो मैं जो बता रही हूँ आप उस पर थोड़ा अमल करिए। आप संतान गोपाल का पाठ आज से करिए, नहीं रहेगी समस्या। भगवान माता का, स्कंद माता आपकी गोद में भी, जैसे देखिए उनके उनकी फ़ोटो देखिए आप, उनके गोद में जैसे कुमार कार्तिकेय बैठे हुए हैं वैसे आपकी गोद भी हरी होगी। तो ये कर लीजिए। समय समय पे मैं उपाय बताती रहती हूँ, लेकिन कुछ लोग जो है उपाय तो देखेंगे नहीं, बस कमेंट कर देंगे कि दीदी कोई उपाय बताइए। आप बताइए, उपाय अलग से नहीं होता है, समय और मुहूर्त को देखकर उपाय बताया जाता है, तो वो उपाय मैं अक्सर आपको बताती हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में कोई भी बात आपको बुरी लगी हो तो क्षमा करिएगा, क्योंकि ये सारी कड़वी बातें इसलिए होती हैं कि आप इन बातों को समझ सकें। तो चलिए अब वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, आपको पसंद आती है तो लाइक करिए दोस्तों, क्योंकि आपके लाइक प्रेरणा देते हैं। और चैनल को भी साथ साथ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलती हूँ अन्य महत्वपूर्ण वीडियो में। धन्यवाद।